केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा पर पिछले साल उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में कृषि कानूनों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे चार किसानों और एक पत्रकार की हत्या के आरोप में मुकदमा चलेगा। दरअसल लखीमपुर की एक अदालत ने आज उनके और अन्य आरोपियों के खिलाफ आरोप तय किए हैं और घोषणा की है कि मुकदमा 16 दिसंबर से शुरू होगा। यह अदालत द्वारा मिश्रा की डिस्चार्ज याचिका खारिज करने के एक दिन बाद आया है। इस घटना में मारे गए पत्रकार रमन कश्यप के भाई पवन कश्यप ने कोर्ट के फैसले का स्वागत किया। उन्होंने कहा कि मैं न्यायपालिका का शुक्रगुजार हूं, मैं सुप्रीम कोर्ट का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। देरी हुई लेकिन आरोप तय किए गए हैं। मुझे न्याय व्यवस्था पर पूरा भरोसा है।
219 वाले में तिकोनिया हत्याकांड में जो मुलजिम थे उनके खिलाफ चार्ज बन गए हैं, जिनमें धारा है एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ दो, तीन सौ सात, तीन सौ छब्बीस, चार सौ सत्ताईस, एक सौ बीस बी I P C व एक सौ सतहत्तर एम बी एक्ट और बीरेन्द्र शुक्ला पे दो सौ एक लगी हुई है।
इस घटना में मारे गए लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाले वकील मोहम्मद आमान ने कहा कि मुकदमे में देरी हुई है, आरोप तय करने में नौ महीने लग गए और वो भी सुप्रीम कोर्ट द्वारा इस बारे में टिप्पणी किए जाने के बाद। किसानों को न्याय की उम्मीद है। मुझे लगता है कि ट्रायल तेजी से होना चाहिए।
आर्म्स एक्ट जिनके ऊपर लगा है उसमें है आशीष, अंकित और नंदन सिंह, नंदन सिंह वेस्ट, सत्य, सत्यम और सत्यप्रकाश, लतीफपुर काले, सुमित जायसवाल। और चार्ज फ्रेम हो गए हैं और नियत तिथि सोलह बारह इक्कीस बाईस निर्धारित की गई, जिसमें मुकदमावादी की गवाही हो गई।
गौरतलब है कि पुलिस की चार्जशीट में मिश्रा पर हत्या का आरोप लगाया गया है। ऐसा आरोप है कि वो एक एक्सयूवी में थे जो तीन अक्टूबर को लखीमपुर खीरी में एक विरोध मार्च के दौरान चार किसानों और एक पत्रकार के ऊपर चढ़ा दी गई थी। घटना के बाद गुस्साए किसानों ने एक्सयूवी का पीछा किया और कथित तौर पर चालक और दो बीजेपी कार्यकर्ताओं की पीट पीट कर हत्या कर दी थी।